जैहिन प्यारे दोस्तों मैं प्रकास स्वस्ति कानपरवाला प्यार दोस्तों आज फिर हम लोग पढ़ेंगी ट्रिग्नोमेट्री और आज इसे हम लोग कम्प्लीट कर देंगे उमीद हैं आप लोगों को समझ में आ रहा होगा और आज हमारा थर्ड चाप्टर कम्प्लीट हो जाएगा 6200 से इस वीग हम लोग दो से तीन टॉपिक और कम्प्लीट करने की कोशिस करेंगे तो विना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन पहला कोशन 247 नमबर कहता है साइन 7 π.4, साइन 3 π.4, साइन 5 π.4 यानि इसने यहाँ पर सारे के सारे कौणिट का यूज कर लिया सर कैसे हमको ये बात बताईए दोस्तों ध्यान देना हर एक चीज आपको समझ में आय की कि कैसे इन्होंने सारे content का यूज कर लिया जैसे first content में ये value आती है second content में आपकी ये value कि sign pi minus pi by 4 second content में पहुच गया और ये value जो हमारी है वो third content में पहुच जाएगा यानि pi plus pi by 4 और मेरे दूस्थ fourth content में आपके सामने ये पहुच जाएगा sign 2 pi minus pi by 4 ऐसा होता है ध्यान देना जिस fourth content में जब जाएगे तो sign negative होता है तो यहां से minus का sign pi by 4 आएगा into sign pi by 4 तो ऐसे ही रहेगा ये value आएगी sign pi minus pi by 4 तो ये हमारा sign pi by 4 ही रहेगा और ये वाली value जो third content में है sign negative में आएगा ये four time sign आएगा और minus minus प्लस हो जाएगा यानि कही ना कहीं चलो में सारे step लिख रहा हूँ sign की power 4 pi by 4 देखते हैं हम इसको समझ जाते फिर भी हमें लिखना पड़ेगा कि आपको समझ में आए क्योंकि दिख तो रहे नहीं है अब pi by 4 की value 1 by root 2 होती है power 4 रखोगे तो 1 by 4 हो जाएगा उमीद है आज का पहला question हर एक वेक्टी को clear हुआ होगा दूसरा question फिर ठीटा का मान ग्याद कीजिए तिकि जब भी ऐसा pattern होता है और आप देखो सारे options आपके सामने हैं 60, 45, 30, 90 ऐसा दिया गया है और सारी की सारे options हैं पहला तरीका क्या होता है इसे general method से solve करो पर आपके सामने ही जब ठीटा की value रखी हुई है तो आप ठीटा की value से check कर सकते हो ठीटा की value से check कर सकते हो थोड़ा सा आपको common sense देंगे तभी ये question मनाईए जैसे suppose that cost ठीटा यहाँ पर है इसकी power कुछ भी नहीं है कुछ भी नहीं है single power देखो पहले square यहाँ जब power कुछ भी नहीं है और cost है अगर sign होता है तो 30 रख कर check करो cost होगा तो 60 रख कर पहले check करो ठीटा बराबर 60 से हम check कर रहे हैं मेरी बात को समझना पहला option भी 60 है वो बात अलग है इसको check कर रहे हैं जब 60 से तो cost 60 की value हमारी होती है 1 by 2 square होगा तो 1 बटा 4 माइनस 3 बटा 2 प्लस 2 और यहाँ 2 sign 60 की value root 3 by 2 होती है इसको रहे होगा 3 बटा 4 यहाँ इसको जब calculate करो तो 4 ऐसे आएगा 1 माइनस 6 प्लस 2 यानि यह जो value आ गए वो 3 by 4 आ जा रहा है माइनस का इसका आ रहा है माइनस का आ रहा है तोरी एक सेकड़ इसमें mistake कर दिया हमने जान देना eraser ले ले LCM लोगे तो 4 ऐसे LCM होगा यह 1 ऐसे होगा यह 6 ऐसे होगा और यह 4 दूना आठ हो जाएगा आठ एक नौ नौ में से 6 गया तो 3 आया तीन बटा चार और यहां पर जो 3 बटा दूर यानि LHS, RHS के बराबर नहीं यानि पहला जो हमेशा हम लोग सीखते हैं इन जन्नल हमारे जो concept है उसको इसने follow ही नहीं किया सीरी सी बात है हमें तो बताना है और बताएंगे इन जन्नल इस पैटेंग का कोशन देखे जैसे कॉस्ट को एडिटा माइनस सम्थिंग कॉस्ट में है प्लस टू साइन में है तो याद रहे अगर कॉस्ट सिंगल पावर में है तो कॉस्ट बराबर मुझा ठीटा की साट वेल रखो तो इससे वन बाई टू आता है अगर साइन है तो थार्टी रखो पहले तो लेचेस आरेचेस के बराबर नहीं है यानि पहला ऑप्षंस मरा गलत जिसकी हमें उमीद होती है करने को तो हम किसी पी तरीकेस करने हमारा उद्देश समझाना है इसलिए समय देंगे इस कोस्ट में तो अभी तक जितरा भी हमने एससे और रेलवे में देखा तो 90 परसेंट कोसेंट में हमारी ये ट्रिक बैठती है और आंसर भी आजाता है 90 परसेंट समझों एक दो परसेंट नहीं हम यहां मुद्दा है कि इसमें नहीं बैटा अच्छा अब बात आती है 45 डिग्री की 45 से हम इसलिए नीचेक कर रहे है क्योंकि यहां से यह वन वाई रूट तू आएगा यहां वन वाई रूट त का स्क्वार यहां स्क्वार तो लेचेस आरेचेस के बराबर होने की कोई उमीद नहीं है 30 क्यों रख रहे हैं यह भी समझों 30 रखेंगे तो कॉस 30 की वैलू रूट 3 बाइट 2 होती है ठीक है यहां से रूट 3 बाइट 2 आएगा और यहां पर सम्तिंग सम्तिंग तो वो रू कीलो जीरो एक ये भी 0 ये 2 और साइन अबे की वैली वन होती है तो अले चथारे चाश के बराबर है अगेन मेरे सब्सक्राइट को समयनना के İş और power सिंगल में तो 30 से पहले चैक करें और अगर सब्सक्राज्ट होता सिंगल पावर में these is check करते अगर यह दोनु तरीके फिट नहीं बैठ रहे हैं यहां option है तो उसको देखिए otherwise आप general method पर जाएए quality क्रिशन मना के solve कीज़े इस question को करेंगे साइन 120 की value, साइन 240 की value, साइन 270 यानि एक तरीके से quadrant में ही यह ले जा रहा है चाओ तो इनकी value आपको मालूम है तो अच्छी बात है नहीं मालूम है तो आप क्या करो पहले समझो जिस साइन 120 या तो आप 180 माइनस 60 कर लो तो यह second quadrant में बना रहेगा और यह साइन 180 प्लस 60 तो यह आपका third quadrant में आ जाएगा और यह साइन 4 तो 360 माइनस 90 कर लो तो यह fourth quadrant में हो जाएगा एक तरीके से दिखा जाए साइन 180 माइनस 60 तो यह साइन 60 होता है प्लस में बात करोगे तो माइनस का साइन 60 होगा जो कि third quadrant में और fourth quadrant में 90 आया जो कि माइनस में रहेगा एक एक का इनका ज्यान होना चाहिए जिनको नहीं उनके साथ खिला होगा अब साइन 60 वेलू रूट थी बाइट ओगा माइनस माइनस प्लस कर दो साइन 60 की वैलू भी रूट थी बाइट वहगा वह माइनस मेंस अट गया ना और यह वा यहां से 3 by 4 आता 4 this is the right answer of this one 3 by 4 अब 1060 माइनस थीटा और कॉट 30 प्लस थीटा एक दूसरे के complimentary zero answer तो इतना सुपरफास्ट कैसे बहुत बताया है अगर आपने शुरुबात से lecture देखे होंगे तो कई बार आपको यह बात clear किया गया है कि इफ यदि थीटा वन प्लस थीटा टू का सम 90 डिगरी होता है तो साइन का complimentary यारी पूरक साइन थीटा वन बराबर cos theta 2 में जाएगा 10 theta 1 बराबर cos theta 2 में जाएगा और 6 theta 1 बराबर cos theta 2 में जाएगा और जो ये दोनों angle का sum है वो 90 होना जीए ठीक है तो ये एक दूसरे कि क्या होते हैं? complimentary होते हैं यानि पूरत होते हैं I hope you guys understand अब देखा यह जाए मेरे प्याइज दूस्तों 60 माइनस ठीटा और 30 प्लस ठीटा तो दोनों एंगल को जोड़ा 90 यानि जो इसकी वैलू होगी वही इसकी होगी कॉम्प्लिमेंटरी माइनस सिम्बल लगा है तो जीरो आ जाएगा बिना किसी मैनत के और एक सब्सक्राइब का कोश्चन है क्योंकि ज्यान की बात है सेल टाटन पर फिर से कि 10 2a बराबर कॉट में अगर 10 कॉट में है 10 कॉम्प्लिमेंटरी कॉट आ गया तो दोनों एंगल का सम 90 होगा जैसे यहाँ ठीटा 1 प्लस ठीटा 2 बराबर 90 लिगा ना दोनों भाई 10 कॉट के बराबर लिख दिया और यहाँ 2a आजे हमारा अक्यूट अंगल न्यून कॉट बोला गया तो कहीं ना कहीं हमें यह 2a और इसका 90 बराबर करना है यानि 2a प्लस a माइनस 18 is equal to 90 यानि 3a बराबर 108 I hope समझ गये होगे a बराबर 36 36 त्याएं 108 क्लियर है 251 के बराबर 252 नमबर कोशन कॉस 18 कॉस 162 अब देखो यहाँ पर कॉंट्रेंट का ग्यान जिसको है वही वैसे तो इस पैटरंग के कोशन का अंसर जीरो ही बनता है सर इतनी जल्दी क्यों बता दिया दो आठारा की चलो वैलू लोग जानते हैं 162 खेला हो जाएगा 203 खेला हो जाएगा ठीक है फिर भी हम आपको सिखाएंगे अधिकतर की वैलू आप बना भी सकते हो जैसे कॉस 162 तो यह कहीं ना कहीं हम इसको लेख सकते हैं थार्ड कॉंट्रेंट में कि 180 माइनस 18 साइन 126 तो साइन 126 को हम यह लिख सकते हैं कि 180 माइनस चौवण भी लिख सकते हैं थार्ड कॉंट्रेंट में अब साइन कॉस अथारा तो एसे रगधो कॉस 180 माइनस थिता माइनस का कॉस थिता होता है और साइन एक स्वासी प्लस ठीटा तो यह थर्ड क्वाटनेंड में निगेट वी जाएगा अब मेरे दोस्त समझ गये होगे इससे यह गया इससे यह गया शूने आंसर होगा कई बार हमने आपको बताया हुआ है क्या पड़ाया है जैसे हमने पड़ाया हुआ साइन 15 की वैलू रूट 3 माइनस 1 अपॉन 2 रूट 2 कॉस 15 की वैलू भी बताईए रूट 3 प्लस 1 बाई 2 रूट 2 ऐसे हमने आपको पड़ाया हुआ है 10 15 की वैलू भी बताई हुए 15 की जो की 2 माइनस रूट 3 होता है और कॉट 15 भी बताया हुआ है टू प्लस रूट 3 होता है अब यहाँ साइन 75 तो इसका कॉम्पलिमेंटरी होता है कॉस 15 75 और पंदरार 90 होता है और कॉस 15 की वैलू आपके सामने है मिरे दूसर्स रूट 3 प्लस 1 अपॉन 2 रूट 2 आप्छन में हैं नहीं तो कही सुन कर दो यह रूट 6 प्लस रूट 2 और नीचे 4 रूट 6 प्लस रूट 2 अपान में 4 हो जाएगा इस इस दा राइट आंसर आप दिस वन यानि 253 का जो सही आंसर है वो आप लोग सीख गए होगे 254 नमबर पोशेट अब यहाँ पर 254 नमबर में हमें पेस्जी रखना पड़ेगा पेस्ज यानि हमें content का ग्यान होना चीए sin 180arme 1 धिता 2 यो कि sin 2 होता है cos 90-2 जो कि sin 2 होता है – cos 180-2 तो प्लस का cos 2 होता है साइन 90-2 तो cos 2 होता है यहाँ से sin square 2 cos 2 बराबर 1 हो जाएगा यह राइट आंसर आप दिस वन 254 का वन होगा वन इस इस दा राइट आंसर को सब्सक्राइब करके आंसर हमें निकालना पड़ेगा ऐसा हमें मालूम है दो को भई जिसकी वैलु नहीं जानते ना पांच यानते ना 24 ना एक दूसर से कट रहे होंगे साव सुत्री बाद यह जीरो में जाएगा यहनि कॉस्ट थ्री अंडिट का मान हमें निकालना पड़ेगा आप जो भी होता हो ठीक है जो भी होता हो वह होता हो वह एक और इसको असी मानिस पांच लिख सकते हो और यह कॉस्स दो सो चार्थ यह भी हमारा थर्ड क्वांडियंट पहुच जाएगा एक सो असी प्लस 24 और फूर्थ क्वांडियंट में इसको लिख लो कॉस्ट 360 मानिस 60 बाकी मेरे दोस्ट यह दोनों एज यूजूवल लिखे हैं चलो यहा और यह भी कॉस्ट 24 बोलेंगे फॉर्थ क्वांडियंट में कॉस्ट पॉस्ट्य होता है तो कॉस्ट 60 बोलेंगे इसका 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 कॉस्ट 60 की वैलू 1 बाइट्टू एक समकूर्थ बुझ में भुजाओं का अन्पात 1-2-1-2-2 होता है 1-2-1-2 रूट और इसका मान पूछा गया है जब भी 1-2-1-2 हो रहा है तो हम आपको एक पड़ा पेसेंस वाली बाद अदा दू वन एस्टू वन एस्टू रूट तू यह तभी पॉस्पिल है जब यह एंगल 45 डिग्री होगा जब यह 45 तो यह भी 45 हो जाएगा ठीक है हम लोग यह सब पढ़ाते हैं मेरे दोस्ति इसको नहीं मालूम जैसे हम लोग बताते हैं कि वन इस्टू रूट थ्री इस्टू और यह टू यह एंगल थर्टी होता है यूध को भी पढ़ सकते हो यूध का वॉल्म या टू या थी यह को याद रहे रहें एक नया थेश्च और आ चुका है इनमेंसे कोई भी एक प्रकास कॉंसेट से अभी टेज़ आप्टर का प्रक्टेस जोकि है जा रहा है आपको बहुत होना है उसमें बताया है जाता है जीता एज सिसे को पड़े घुरा थो ठीकिन बताते हैं कई ऐसी बार पता खे तो सबिल से अब यह 60 अगर है तो यह वट्रुरूरी ऋए टू होत है अब दिक यहां पर inject आंगब आउन साइड हम फैस्टाप बूर गया और तो यह इनकी आंगल की बात कर रहा हो आ यह वाला नभ्य की बात नहीं कर रहा हो तो यह सी प्लस भी हो जाएगा या तो कोशन दोनों एंगल का सम 45 पैतालिस नब्वे हो गया तो कॉस्ट नब्वे की वैलू जीरू हो जाएगा उम्मीद है मेरी बास समझ गये होगे थोड़ा सा कोर्षन दो शपन में ठीक है अरे बोलो देवता हूं हाँ यह पैटर्न आज की डेट में काफी मिलना है ठीक है बस यहां पर तो को अगर अच्छा पूर्षन बनाना है तो जैसे इसने बनाने कोशिस किये इसने अगर यही कोश्चन में इसने कोश्चन में इसने कोश्चन नमबर फ्री बोल देता टू बोल देता आप विश्वास मानू नैंटी नाइन परसिंट बच्चा कोश्चन गलत करके आता पर इसने वन बोला है तो कोई इफेक्ट नहीं सारे रूल वही चलेंगे अब जब टू थ्री फॉर बोल देता तो हमें एक कोश्चन में गया है तो साइन और कॉस्च पॉस्ट्य होता बाकी निगेटिव होता उस इसाप से वैलू रखना पड़ता थार्ड कोश्चन में आ तो बोलेगा तो वन आफ दा बेस्ट कोश्चन मनेगा तो कि 99 पर सेंट बच्चा गलत करेगा जी माना करो ट्रेस्ट में एक नाइंटीन का मतलब आप समझ गयो एक क्रोन बच्चे में एक लाग साही अब भरते हैं के क्रोन बच्चे पॉम रेलवे के तो आप जिकते ही है ह जूड़ एससी एमटेस के तीरी चालिस लाग भर रहा है बच्चा तो आप समझीर होगे प्लस बी तो क्या होगा प्लस एट इस प्लस बी माइनस का अब जब टेन एट रीवाइफ फॉर लिखा है इसको साइड में कर लेते हैं बना लेते हैं यह एंगल यह है और थ्री वाइफ फॉर यह फाइफ हो जाएगा एकॉर्डिंट तो दर ट्रिपलेट्स एक है यह एंगल भी है यह 5 यह 12 पांच 12 और 13 पांच 12 ऑ ते रहा को से की वैलू तो को की having और पल क और शाइन की वैलू आ जाएगी थरी वाई 5 कॉस B की वेलू नीचे वालेस देखोगे बारा बटा तेरा और यहां से साइन B की वेलू पांच बटा तेरा तो नीचे तो 65 तेरा पच्छे 65 बारा चो अड़तालिस और पंद्रा कहीन अगे 33 अपॉन 65 इसका आंसर आ जाएगा तो 257 का जो राइट आंसर होगा 33 अपॉन 65 इस इस आ राइट आंसर आप दिस वाण ठीक है 257 का राइट आंसर हो जाएगा 258 नमबर कॉश्चन एक बेसिक कॉश्चन है आप चाओ तो एंगल पुटिंग क्योंकि हमसे एंगल ही पूछा जा रहा है और यार चाओ तो इसको स्वाल कर लो जैसा आप चाओ 45 रखके देख लो तीस रखके 55 रखके साथ रखके देख लो ठीक है बाई एंगल का है वह ना चुपचाफ स्वाल कर लो तो ज्यादा एजी रहता है ऐसा कॉश्चन एंगल निकालना है एल्स कॉस्ट टिटा कॉमन लेड़ो ओपर दोनों में कॉस हमारा कॉमन आ जाएगा ये अब यह यहां लोगे तो ये चलो में लिख देता हूँ बॉन प्लस संयं के तैर अब ये डून रखके आगो लोगे य यह ाब यह तूश्य दैर जाये का जाएगा और कॉस से कॉस काड़ दू, 1 बाइ 2 बराबर कॉस ठीटा, ठीटा बराबर 60 डिग्री, याई 258 का आंसर 60 डिग्री आ जाएगा, है ओप्सन में तो यह आंसर, वहना तो दो आंसर निकलने की उमीद होती है, पर अभी एक यह आंसर, ठीक है, ओप्सन में है तो है, मालो 60 ना हो हाँ, फिर 90 आता, पर 90 इसलिए ना लेते, यह को 90 क्यों ना लेते, यह भी समझा देते हैं, एक्च्वल में ठीटा और आबर जब हम यहां 90 रखते हैं, तो 1-1, 0 हो जाता, अंडिफाइंड केस हो जाता, that's why हम एक यह आंसर लेंगे, 60 डिटी, अब यह कुशन आ गया है, एक प्लस बी बराबन 90 और 10 और 10 बहुत ना, तो मैं तो आपको एक सज़ेस्ट करूँगा, ऐसा करो, एक बी पैतालिस करो, बी बी पैतालिस करो, पर एक बी पैतालिस करते ही, आप्सन में नजर मारना, अब जो को आप्सन नमबर एक टैन पैताल यहां पर इडिवान, यहां आपके साथ खेला हो जाएगा, यहां मेरे दोस्ट आपके साथ खेला हो जाएगा, अगर आपने एब और बी को दोनों सेम मान लिया, जो कभी-कभी यह चीज़े हो जाते हैं, आपको एक चीज़ समझो, अगर हम चाहें तो एंगल बी बराबर 90 90-a यहां से देखें, यानि जहां पर भी b देख रहा है, वहां 90-a नजर आना चीज़, कि जीज़ बात है, अभी देखते हैं क्या बनता है, अरे बोलो मेरे दोता हाँ, अब दोको 10 a तो ऐसे, और 10 b 90-a, तो 10 90-a कोट a हो जाएगा, यानि 10 a, 90-a कोट a हो जाएगा, यानि सेम चीज़ यहां, 10 a ऐसे, और 90-a, कुछ कुछन मिश्टेक तो नहीं है, नहीं है तो नहीं है, पॉट भी में, यह भी 10 a हो जाएगा, नीचे आता है, साइन ए तो ऐसे रखो, सेक 90-a, कॉस एग होता है, यह तो 1 हो गया, यह भी 1 हो गया, 10 और कॉट और कॉस एग, तो यह 1 प्लस 10 स्क्वाइर है आगा, और 1 प्लस 10 स्क्वाइर है को हम लोग बोलते है सेक स्क्वाइर है, और बाहर आएगा सेक, कि विस्टे की स्क्वार एंग है न से कि इस दर राइट आंसर आप दिस वन 259 का अंसर से ए आएगा से की इस इस दर राइट आंसर आप दिस वन उमीद है मेरी बार समझ गए होगे 259 के बार 260 नमबर कोशन यह प्याए दोसको एज एक पॉंसेप्ट होता है एकस स्क्यार माइनस वाई स्क्यार की वैलू माइनस का ए स्क्यार माइनस बी स्क्यार आएगा तो इसमें दो पैटन पर होते है एक पैटन क्या होता है अच्छा इसमें माइनस में क्यों लिया आता है पहले यह संबलो एक्च्वल में क्या होता है सेग स्क्यार खीटा माइनस इसका रिटा वन होता है इसलिए माइनस मिले जाता है और वैसे प्लस वाले में तो साइन और कॉस तो साइन इसका रिटा प्लस का रिटा प्लस में तब वन होता है देखो दो पैटन में बनता है एक तो यह बनता है A sin theta B cos theta बराबर M यहाँ B sin theta प्लस की जगे माइनस होता है A cos theta बराबर M दोनों के equation के work करके जोड़ने पर एक result आता है वो A square प्लस B square M square प्लस N square का आता है एक तो यह चलता है दूसरा आपके सामने जो है वही लिखे रहा हूँ A sec theta V 10 theta A 10 theta V sec theta तो इनके work करके घटाया जाता है X square minus Y square A square minus का V square घटाते क्यों है क्योंकि 6 square theta minus का 10 square theta 1 होता है और वहाँ साइन स्क्राइड प्लस का कॉस्क्राइड तो इसलिए इस वाले result में क्या होगा यह तो यह result है इन result को त्यार कीजिए अपने copy में कहीं लिख दीजिए ठीक है इसमें होता क्या है यह समझो इस equation इस equation के work करके जोडने पर इसका work और इसका work करके घटाने पर अब यहां तो सब कुछ दियाए गया हुआ है ठीक एक दूसरे के complimentary लिखे भी है 261 में तो उसी इसाब से तेजी से कर भी सकते मेरे बाई जी आँ तेजी से कर सकते हैं सरक कैसे समझना भाई ठीटा 1 प्लस ठीटा 2 बराबर 90 बहुत बार बताया है और इसका complimentary क्या होता है मेरे व्यों sin ठीटा 1 बराबर cos ठीटा 2 10 ठीटा 1 बराबर देखरो दया यहां caught लिखना है caught ठीटा 2 से ठीटा 1 बराबर cos ठीटा 2 मेरे बातों को सुनो धीले धीले करके अभी एक दूसरे के complimentary है तो उस case में मेरे दोस यह 47 और 43 इसका sum 90 होता है यानि दोनों सेम सेम हो जाएंगे जो 47 की value होगी 43 की value होगी कर जाएंगे 1 का स्क्यार 1 similarly cos 43 और sin 43 47 तो यह भी 1 हो जाएगा और cos 45 और 1 by root 2 square करोगे एक बटा तो यह भी 2 हो जाएगा यह भी 2 शूनी इस दा राइट आंसर यानि इस question का answer 0 आएगा 261 का अब 0 ही हो गया आप इसमें बचा गया बोलो हाँ यहाँ पर पॉल्सी में जाओ ऐसे by sign लिखा हुआ है m और यह 1 प्लस m square अब यहाँ value किया आएगी तो हम आपको बता दे क्रण का square में लिख देता हूँ क्रण का square minus lump का square English में hypotenuse का square minus का perpendicular तो उसका square कुरोगे तो 1 प्लस m square होगा और यह minus m square या निवन आएगा वैसे तो हमें मालूम था फिर भी हमने लिख के इसलिए बताए कि आपको समझ में आए बस 10x का मान m upon 1 हो जाएगा यानि m is the right answer इसमें confusion की बात नहीं आपको पाइथा गुरस को solve बनाना आना चाहिए यहां पर भी एक दूसरी के complimentary होंगे यानि पूरत अब दोको 17,43, 60 degree होता है यह डिगरी है यह मिनट है इसके बाद second में लिखा आता है 17,47, 60, 60 मिनट समय नए यह डिगरी है तो एक जो हासिल वाला है जो इसकी वैलू होगी 20 की होगी यानि यह वान हुआ सेम चीज 32,58,90 होता है यह भी सेम सेम अभी थोधे पहले बताया दे ना यह वाला यह concept ठीटा 1 प्लस ठीटा 2 बराबर 90 ठीक है अरे बोलो मेरे देवता हूँ हाँ जोटी छोटी छोटी जीजो को हमें सीखना है तभी आंसर आते है अब इसमें क्या है कि आपको जनल तरीके से कर दो तो जल्दी हो जाएगा भाई 10 A तो ऐसे लिखो भाई अगर जनल नहीं करूँगे और कोई प्रोसेस जोगो तो समय परबाद हो जगता है तो कही ना कहीं आप 10 A ऐसे लिखो अब 1 प्रोस 10 स्क्वाइर A को हम लोग बोलते है सेक स्क्वाइर पावर है भाई इसे हम लोग बोलते है सेक स्क्वाइर पावर 2 है तो 4 हो जाएगा सेक की पावर 4 हो गया उपर जाएगा तो ये कॉस की पावर 4 A कहलाएगा सिबलर लिख कॉर्ट ए चलो भाई ऐसे लिख दो अब यह वन प्लस कॉर्ट इसक्वेर है तो यह कॉसे के स्क्वेर हो जाएगा पावर दो है तो यह चार हो जाएगा उपर जाएगा साइन की पावर पोर हो जाएगा अब यहां तेजी से काटना तो साइन भाई कॉस तो कॉस से कॉस गया यहां लिख सकते हैं साइन ए कॉस क्यूब यहां पाट ए लिखा है तो कॉस भाई साइन साइन से साइन गया यहां लिख सकते हैं कॉस ए साइन क्यूब कि अब मेंदूसाइन इक उसे कॉमन ले लीजे साइने को से कॉमन लेख पोश स्पाइर इंग अ इस प्लसराइड अम धा per सब्सक्राइब यह तो वैलू बन हो जाएगी यह वैलू बन हो जाएगी और साइन इंटू को से हमारा आंसर आ जाएगा इस इस दर राइट आसर तो उमीद है यह मेरी बात समझ गया हो कि बैतरीन कोशन अब बच्चा क्या यहां पर यह बराबर पैतालिस रखेगा तो फिर ओप्सन में सारे चेक करने पड़ेंगे ठीक है कही खेला हो गया तो कहाएगा सर्वाइद इस्पूल आवरी हां खेले की चैंसे बने रहते हैं हमें सा यादर के ठीक है पैतालिस पे भी रख्किक कर सकते हैं ऐसा नहीं है हो सकता है ना खेलाओ हाँ कोई भरोसा नहीं है अज के एट पर है क्याले अब यहाँ पर जैसे यह लिखाए तो यहाँ पर में एक फॉर्मला याद आता है क्या साइन ए प्लस बी और साइन ए माइनस बी तो यह होता है टू साइन एट साइन ए प्लस बी और इतना यह ए प्लस बी और यह ए माइनस बी ऐसे करके इसका डायट आप आएगा टू ऐसे लिखो साइन ए यानि साइन थार्टी लिख दो और साइन भी तो बी की जगे ए है तो रिकॉस ए टू टाइन थार्टी की वैलू वन बाई टू होती है और कॉस है तो रिया इसका आंसर कॉस यह आएगा बैतरीन कुशन है रिस्क नहीं लेना है कॉंसेप्ट पर ध्यान देना है तो आंसर आ जाएगा कॉस इस दा राइट आंसर वन माइनस साइन स्कुरिटा और टेन स्कु पर लिखा ना तो अब इस केस में क्या करो ऐसा करो वैलुट प्रण अपने मन से रिडार वर जी रग दो हां फिटा जीरो रग दो जीरो के और रग दो को फरक ने वर्ड़ ना रग दो अगर हम खीटा बराबर यह रखते हैं मेरे बात को समझ ने हो आप्जिन में यह इंफिनिटी हो जाएका सारे ऑप्सिन डिफरेंट है वन माइनस खीटा जीरो तो यह 0 हो जाएगा यह 0 तो इसके जाद कुछ भी हो वो भी 0 माइनस वन जो ऑफ शर मेने है हमरे साथ खेला हो हो गया है हम्रे साथ खिला हो आप क्या किया जाए दुकर इन्हीं सब चीजों को सबनना है इन्हीं सब चीजों सबनना है तो 266 में आप दिमार्ग लगाई क्या ऐसा करें कि आंसर आ जाए यह तो आप सरी में यह माइनस वन हटाओ अभी कोशन सही है कि नहीं बसी यह देखना पड़ेगा हुँँँओ जाए यह कोशन देखो आप बेशिक से कर लो सबसे बढ़तीा साट एक आप का च्वन प्लस लिए को मनों बोलते सिर्ष गनाव को का और माइनस वन यह दोनों मिल गए आ आस एक तो वहां थाउता है , वान माइनस वफ फ आश्विनky I agree झाई है ? मैं शीखना है मैं अलफा की वैशन फोटी फाइड डिशाइड होगे यहां फोटी फाइब रहं दो चैन फैटलेस वन बाइरूट्टू स्याक करोंगे एक बड़ा दो आएगा कॉस्पेटलिफ बाइरूट्ट इसक्वर तो आएगा कासे पैटलेस रूट टुक योगा पॉट का वन होगा यहा कोशन नमबर 267 का जो आंसर आएगा पांच बटा शे आएगा पाइब सिक्स इस दा राइट आज़र 268 अब यह तो आप जानते हैं मेरे दूस्ट यह तो बहुत फर्जी कोशन टिक मानना है हम अच्छे जानते हैं क्या सिक ठीटा प्लस 10 ठीटा और सिक स्कुराइट ठीटा माइनस 10 ठीटा वन होता है ऐसा क्यों क्योंकि से के स्कुराइट ठीटा माइनस का 10 स्कुराइट ठीटा बराबर वन अच्छा सपोस्ट यह पी है यह वैलू पी है यह बगल वाली बन बाई पी हो जाती है यानि एक जुस्रे के रेशी प्रोकल चलता है यानि यह चीज़ जो लिखी है वरन अप उन त यहां प्लास वाला आएगा जी यह तो फॉर्मला हो गया यहां इसने कॉम्प्लिमेंटरी ही बोला गया यह एक दूसरे के पूरक एक दूसरे के पूरक का मतलब क्या होता है ये दोनों इंगनल का सम्ना ऐन्टी डिगटीग्री होना जीए किAudi अब यहां कि decor inhale of the cost a plus B. अब यह फिलए हमारा क्यों गड़ी जीरो होता है बैनप उ Work यॉश्र का आंसर में दोस्त जीरो आएगा जीरो आएगा इसमें कॉम्पलीमेंटरी पूड़ा एंग्लिस में पढ़ लो अनुपूरक हिंदी में क्या है वो नहीं मालूं कॉम्पलीमेंटरी मतलब मतलब a plus b का सम 90 देखते हैं और साप्लीमेंटरी का मतलब a plus b का मतलब 180 देखते हैं दोनों भासाओं का ग्यान होना चीए अपके तब वाट विल में दा वैलू आप कॉस्ट 4x कॉस्ट 4x का मान इसका मान पूचा गया कॉस्ट 4x का तो हम जानते हैं कि दुखो ऑप्शन में दुखो वन माइनस करके चल ला है तो कॉस्ट के कई सारे मान होते हैं जिसे कॉस्ट 2x का मान क्या होता है पहले सुनू सुन्हर पास्ट 2x कमान एक होता है 2x2-1-2sin2x 1-2x-1-2-e-abattach- एक होता है पास्ट कि पाउर 4x- का साइन की पाउर 4x कई बार ये सारे फॉर्मले आपको पढ़ाए गए है पहले लिखवा आज पॉर्म में कई बार कमजन 3,4 बार तो लिखवा आए है अब यहाँ 4 लिखा है तो पहले हमें जाना पढ़ेगा 1-2 साइन एक्स नहीं लिखेंगे साइन स्क्वार टू एक्स लिखेंगे चार का अधा दू अब यहाँ सिंगल में है 1-2 अब साइन 2 एक्स का फॉर्मला हम जानते है क्या होता है साइन 2 एक्स और कॉस एक्स और पावर है स्क्वार हो जाएगा तो यह हो जाएगा 1-2 दूना 4 दूना 8 यानी 8 साइन स्क्वार एक्स कॉस इस्वार एक्स यानी 271 का जो राइट आंसर आएगा वो यह है 271 का आंसर कॉस 45 प्लस एक्स कॉस 45 मैनेस एक्स अभी थुदिर पहले एक फॉर्मूला आपने जाना था जैसे हम जानते हैं तो कॉस फॉर्मूला समझो चाल का हो यह предлож was a प्लस भी और कॉस प्लस ए कॉस्ट बी बस इसी फॉर्मूल कर बेस्ट ये नहीं मैने इस तो यह जो बन जाएगा तो वह बन जाएगा टो आहाँ कि और कॉस एक्स प् couस एक्स आलिसuki थ५॑ नोक टूक यह तो कॉस एक्स हे this is the right answer of this one root 2 cos x 272 का right answer root 2 cos x हो जाएगा sin x 5 बटा 13 तो triplets का ग्यान होना चीए इसका triplets का ALP tier 2 का कोशन है triplets का ग्यान तो ये 5 ये 13 तो ये 12 हो जाएगा तो कि हम अच्छे जानते कि 5 बारा 13 हमारा triplets होता है अब cortex का मान हमसे पूछा गया है तो cot क्या होता है बेस अपन हाइप बेस अपन perpendicular बेस क्या है यो कि 12 है और perpendicular क्या है जो कि हमारा क्या है पांच बार अपांच ए राइट आंसर आप इस वन टैल बाई फाई अब यहां पर आपको एक चीज़ अभी से बता दे रहे है जैसी यह चीज़ है इसमें हमारे कई पैटन की कोशन आएंगे उनको डाइट अभी टिक लगाएंगे पर हम समझा आपको यहीं पर देते हैं जैसे कौट की पावर फू ठीटा कौट स्कॉयर ठीटा बडाबर सपोस्थ पी है अब यहां पर करना क्या होगा क्वाट स्कॉयर ठीटा को कॉमबल लिश्य यह बन गया कौट स्कॉयर ठीटा प्लस वर्ल अंब बराबर भी ही रहेगा, अब cot square theta को हम लोग क्या ले सकते हैं, हम लोग ले सकते हैं, cossic square theta minus 1, और 1 plus cot square theta को हम लोग बोलेंगे, cossic square theta, बराबर भी, अब इसका into कर दो, ये cossic की power 4 theta, minus cossic की power 4 theta, बराबर भी, यानि जो इसका मान होता है, वही इसका मान होता है, यानि अगर ये 3 है, तो ये भी 3 होगा, और अगर ये वाला 3 दे दिया रहता, तो ये भी 3 होता, इसको याद कर लो, same pattern पर हम लोग अभी आगे चल के देखेंगे, देखेंगे, बहुत सारे कुश्चे मिलते हैं, जैसे लिख दिया कि से की पावर 4 ठीटा, माइनस से की स्क्राइड ठीटा, बराबर एक्स, और हमसे आप कह रहा कि भी 10 की पावर 4 ठीटा, तो वह भी X ही होगा, तो जैसे ये समझाओ, वैसे ये, same process है, जैसे 10 की वार 4 ठीटा और 10 की पावर 4 ठीटा और 10 की पावर 4 ठीटा कॉमन ले लो, फिर उससाब से, डाइड आंसा करेंगे, इसका 3 आएगा, अब जैसे ये कॉश्चन है, options के थुरू जाएगे, हाँ, options के थुरू जाएगे, जिसे, चाओ तो solve कर लो, भाई, 6 की पावर 4 ठीटा क्या बोलते हैं, उससे चाओ तो, उससे solve कर लो, और उना options चाओ तो, options से कर लो भाई, हाँ, अब ये आप पे है कि भाई, आप कितना expert बना जाएगे, तो यह से कर लो, चलो, हम बैसी कर लिरे आपने अपना दिमाग लगा ले लेन, यह तो वन होता है न, तो फोन इदर किया तो क्या आया चार आया न, यहनि चैक इसज ब्राबर 4 यहनि से खेस ब्राबर 2 और से खेस दो कब होगा जब एक्स बराबर साथ होगा जबाद साथ डिगरी पर वैल्यू दू होती है यह आंसर आ गया आप अपना लगा लेना अब टेनल पर रूट टू माइनस वन तो जो पॉर्ट अलफा वो रूट टू प्लस वन हो जाएगा सर ऐसा क्यों अभी सम्झों को टेनलफा रूट टू प्लस वन जाएगा इसका कान्यूगेट पर इन डोनों का इंटू वन आरा यह जिए वाल यह प्लस वन तो टेनलफा इंटू कोट controlled हर दो माइनल रूट वन रूट टू-1 रूट2 एमिनस वन रूट रूट प्लस वन ए मैनस बी और और a plus b तो a square plus minus का 20 square तो 2 minus 1 तो यह हो गया अब यहीं समझ लेना आज suppose कहीं लिखाया है कि 10 alpha under root a plus under root b तो जो court alpha होगा मेरे पास हो रूट a minus root b होगा plus a minus b अब यहाँ पर कीजिए आप समलों सेम जीस दोनों में चलती है अब जब इंट दो को इसका यह हुआ अब a minus b इसलिए कि a minus b आटोमेटिक आपका जो भी बन जा जिसे यहाँ पर root two minus one root two plus one suppose that यहाँ पर यहाँ माइनस से यह प्लस हो जाएगा तो यहाँ ऐसे लेगा ठीक है तो दो नीचे दो माइनस एक तो एक ही होता है अब टैन अल्फा कमान क्या आए रूट two minus one minus two plus one इससे यह गया minus one or minus one minus का टू आंसर जो आएगा वो माइनस का टू आएगा समझ गया ना में दूस थोड़े दिर पहले वाला ही है अभी बताया था मिने तो आप मैं दुवारा नहीं बताऊंगा यह अगर दो है तो यह भी दो हो जाएगा चाहिए देखिए कौन से कोशन में कोशन नमबर 274 में लगा रहा है तो यह ना टू साइए नमबर अप दो कह कर रहा है साइन ठीटा और यह फर्मुला लगा रहा रहे है यह साइन एक कासब से यह तेकेस हो गया साइन ठीटा प्लस 90 मैंस ठीटा happy birthday और साइन एक्स प्लस कॉसिक्स रूट टू साइन एक्स और टैनेक्स का मान पूछ रहा है पेसिंस रखो दोगो सेम जैसे यह कोश्चन एट टू सैवंटी नाइन एल पी का ऐसा ही दो हजार एक्किस और बाइस में जो पेपर हुए है देलवे के उसमें से पैटन पे काफी कोश्चन मि लें अब जिए कॉस एशर्पो और साइन एक रूट टू माइनस का साइनेक्स हो जाए गा हम देल यह रूट टू यहां से वन ले लेंगे और भाग देगे तो यह कॉर्ट एक्स बराबर रूट टू माइनस एक्स आजाएगा रूट टू प्लस वन थोज पहले वाला गया पढ़ाया मैंने, एक समकोर तरिवोट ABC में समकोर B है, समकोर B है, यानि ये B है तो ये A और ये C लिपनो, टैने बराबर 4 बटा 3, यानि ये 4 और ये 3 ये रेश्यो होता है, ये परपेंडिकुलर ये बेस, तो 4-3 तो हाइपोटनेस 5 हो जाएगा, अब हम से कहरा AC बराबर 25, ये 5 बराबर 25 के, 20 का मान पुछ रहा है, 4 बुड़े 5, 20 हो जाएगा, 20 is the right answer of this one, अन्तिम कोश्चन इस श्याप्टर का, अब 3 cos square x minus 2 sin square x, 0.75 ऐसे लिखा हुआ, तो को angle put करोगे, तो हो सकता है, आपको समय लगे, पॉइंट 75 करके इसने, टेंसर बढ़ा दिये, आप दरिये नहीं, बहुत इजी बिसे बताएंगे, 3 cos square x को ऐसे रखो, sin को ही ब्रेक कर दो, 1 minus cos square x, यहां से minus का 2 आएगा, और यह 3 है, यह minus minus plus हो जाएगा, यह 5 cos square x हो जाएगा, और यह minus का 2 इधर जाएगा, यह तो 3 by 4 होता है, ना, 0.75, तो यह plus का 2 हो जाएगा, मैंस का 3 by 4, यह 5 by 4 हो गया, 5 से 5 गया, तो cos square x बराबर 1 by 4, यहीं, x बराबर 60, तो कि cos 60 की वैलू, 1 by 2 होती है, उमीद यह चीज़ समझ में आगया होगा, यहीं, x बराबर 60 डिगरी होगा, तो इस इस आ राइट आंसर, प्यारे दोस्तों, आपको धीरे-धीरे करके मैं पेसेंस रखना पड़ाएगा, अभी जीवन में हमारे एक आद मैंने ऐसे ही खेला है, ठीक है, और जो चल रहा है, दिये दे करके पढ़ाएंगे, आपको हम बता दे, हमने रेलवे का बहुत कुछ पढ़ा रखता है, पहले से अपडेटेट पोर्शन को पढ़ाया जा रहा है, इन चीजें हमने इस किताब की 6200 के कप्रेट का लिए, नमबर सिस्टम, LCM, SCF, जो की दोनों डिश्टल बोट में, और ठीक्नोमेटरी हमने ऐसे पढ़ाया है, लैप्टॉप, आने वाले समय में हम इसका आर्थमेटिक का चैप्टर चालू करते है, ठीक है, कौन सा तो मिलेंगे, बिलेंगे, तो बस पढ़िए, मुस्क्राइए, और कमेंट करके बताइए, समय में आ रहा है कि नहीं, हम मेहनत करते रहेंगे, और बाकी जो बोड में पढ़ाया हुआ है, डिश्टल बोड और वाइड बोड में, यूद का पढ़ाया हुआ है, वालिम एडि का पूरा सुलूशन है, नाम मात की सुल्क में यानि सो और रुप है, ठीक है, परतरी मुस्क्रातरी अभी लेतना है, जैहें, जै भारत